Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों बात करने वाले हैं आज की नई और बिल्कुल फ्रेश रिक्रूटमेंट में जो कि रिलीज़ की गई है Coal Mine's की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, अमेजिंग अपॉर्चुनिटी लेकर आया हूँ। वैकेंसी रिलीज़ की गई है Jindal Coal Mine's की तरफ से, जो कि टोटली जो कोल की माइनिंग है, कोयला की खदान है, जैसे आप कोल इंडिया बोलते हैं, तो अलग अलग डिपार्टमेंट का भी एक अलग अलग Coal Mine's है। जैसे कि Jindal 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 steel and power, आपको पता है जिंदल स्टील प्लांट, इसी का सेपरेट Coal Mine's है। इसी डिपार्टमेंट की तरफ से परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसीज निकाली गई है। बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन होने वाला है, बोले तो बम्पर वैकेंसीज है, यानी कि मोस्टली जो कैंडिडेट का पोस्टिंग होगी हज़ार प्लस स्टूडेंट इसमें ज्वाइनिंग देने वाली है जिंदल स्टील। तो मौका मत छोड़ना, बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी मानी जाती है जिंदल स्टील का Coal Mine's में। अगर आपको जॉब्स करनी है तो बेहतरीन मौका है। यहाँ पर ITI technician, JEE सबके लिए वैकेंसीज निकली रिलीज़ की गई है। 2024 की न्यू रिक्रूटमेंट है, जहाँ पर ITI, Diploma, बी बीटेक सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डिटेल नोटिफिकेशन वाइज देखते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है। जितने भी स्टूडेंट में मैं इसमें फॉर्म फिलअप करके बताऊंगा, तो वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना, फॉर्म कैसे भरनी है मैं सब कुछ यहाँ पर बताऊंगा, सीवी कैसे अटैच करनी है। ओके, स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है इसको प्रेस ज़रूर कर लें, ताकि जब वीडियो जाए ना तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और इसीलिए टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि वहाँ पर भी जॉब्स अपडेट आपको मिलती रहती है और इसकी नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी। साथ में आप अपना ट्रेड और अपना ड्रीम जॉब कमेंट करना ना भूलें। चलिए आगे बढ़ते हैं। पहले मैं आपको प्लांट दिखा देता हूँ। ये जिंदल स्टील एंड पावर का सेपरेट Coal Mine's डिवीजन है और ये अंगुल जो है उड़ीसा में इसका बेस्ड है जिंदल स्टील का। तो जितने भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, सबकी जो पोस्टिंग होगी ना, जॉब प्रोफाइल जो पोस्टिंग होती है आपकी उड़ीसा में ही होगी। उड़ीसा के Coal Mine's में, कोयला की खदानों में आपकी जॉब्स लगने वाली है। अब चलिए आते हैं नोटिफिकेशन की वैकेंसी कहाँ निकाली गई है और अप्लाई कैसे करना है। तो गई जिंदल स्टील एंड पावर जो वैकेंसीज आती है, मोस्टली वैकेंसी कुछ ही वेबसाइट पे आती है, नहीं तो ज़्यादातर आपको लिंक्डइन पे देखने को मिलेगी। और लिंक्डइन पे अगर आपने अभी तक पेज नहीं बना रखा है तो जल्दी से क्रिएट कर लो। अगर आप इंडिया की बिगेस्ट एमएनसीज में परमानेंट जॉब पाना चाहते हैं तो एक अच्छी सैलरी वाली, क्योंकि ये आपकी एक रिज्यूम है। यही खुद लिंक्डइन आईडी अगर आपने अकाउंट सही से क्रिएट कर लिया तो यही आपकी एक सीवी मानी जाती है। ओके, तो यहाँ पर डायरेक्टली आपको जॉब मिल सकती है। तो एचआर है विष्णु प्रिया बेहरा, एचआर जो है वो आपका जिंदल स्टील प्लांट के हैं। डायरेक्टली मैं आपको बताऊंगा कि इनके द्वारा ही पोस्टिंग की गई है कि फॉर्म कैसे भरनी है। यहीं पर आप देख सकते हैं कुछ एक ही दिन पहले रिलीज़ की गई यहाँ, जहाँ पर वैकेंसीज देख सकते हैं। हायरिंग अलर्ट We are looking for open cast mines, यानी कि जो वैकेंसी रिलीज की गई open cast mines coal mines है, open cast coal mines experience candidate should have relevant experience in coal mines, kindly apply as per your specification. एक एक फॉर्म दी गई है, ये फॉर्म पे आपको क्लिक करनी है। मैं आपको क्लिक करके सब कुछ बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करना है। अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा तो डायरेक्टली आपको अप्लाई का लिंक मिल जाएगा। अगर वहाँ पे नहीं मिल रहा है तो कमेंट बॉक्स में जाइए या फिर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर भी आपको एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। तो काफ़ी सारे कमेंट करते हैं कि एप्लीकेशन का लिंक ही मिल रहा है, डायरेक्टली ठीक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी हेडलाइंस में ही। सबसे पहले लिंक पे ओपन करें तो यहाँ ही पर दिखाई देगी Coal Mine's की ये जॉब है और JSP Jindal steel and power Angul, Angul एक डिस्ट्रिक्ट है उड़ीसा, यहीं पर आपकी सिलेक्शन होगी, उड़ीसा में ये पोस्टिंग होगी। फिलअप कैसे करनी है, क्योंकि वैकेंसी ज़्यादा डिटेल्स में आपको नोटिफिकेशन नहीं दिखाई दे रही है। यहाँ पर मैं फिर भी आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करके बताऊंगा तो चीज़ें आपको समझ आएगी। ओके, सबसे पहले लिंक ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नाम फिलअप करना है, जो भी आपका नाम है, आप मेल है या फिर आप फीमेल है, सभी अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 30 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई आराम से कर सकते हैं। देन एज रिलैक्सेशन आपको इसमें नहीं मिलती है, बट आपने एक्सपीरियंस कर रखी है तो आप 35 साल तक भी एप्लीकेशन को फिलअप कर सकते हैं। नेम के बाद आपको अपना ईमेल आईडी फिलअप करनी है, जो भी फलना ढिकाना आपका ईमेल आईडी है। देन आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स, कॉन्टैक्ट डिटेल्स मतलब क्या, आपका मोबाइल नंबर, जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो फिलअप कर दें। उसके बाद आता है which position are you interested, यानी कि किस पोजीशंस में आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो बहुत सारे रिक्रूटमेंट है, फर्स्ट क्लास माइनिंग है, second class colliery engineer, mechanical electrical, ये बीटेक की वैकेंसी है। यहाँ पर मैं ट्रेड और ब्रांच दोनों बता रहा हूँ, ध्यान से। मैकेनिकल ये बीटेक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सर्वेयर ये ITI स्टूडेंट और Diploma दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ITI सर्वेयर, ड्राफ्टमैन, ड्राफ्टमैन यहाँ पर ITI Diploma दोनों अप्लाई कर सकता है। ओवरमैन ये Diploma के लिए वैकेंसीज है। माइनिंग सिरदार ये Diploma के लिए वैकेंसी है। माइनिंग इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल फॉरमैन ये Diploma कैंडिडेट के लिए वैकेंसीज है। फिर आपका मैकेनिकल फॉरमैन, मैकेनिकल फॉरमैन में और फिटर, तो ITI के फिटर ट्रेड वाले अप्लाई कर सकते हैं या फिर मैकेनिकल फॉरमैन जो है यहाँ पर Diploma की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इलेक्ट्रिशियंस की वैकेंसीज है तो ITI इलेक्ट्रिशियन ट्रेड इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फिर आपका वेलफेयर ऑफिसर, तो इसमें डिग्री आपने कर रखी हो तो अप्लाई कर सकते हैं। अटेंडेंस क्लर्क यानी आपने बीकॉम कर रखी हो, एमकॉम कर रखी हो तो बिल्कुल एलिजिबल है। मैगजीन इंचार्ज, इसमें जो आपने एमबीए कर रखे अप्लाई कर सकते हैं। कोई अदर पोस्ट है तो इसको सेलेक्ट ना करें, जो पोस्टें आपको दी गई है सिर्फ वही पोस्ट सेलेक्ट करें। ओके, अदर में आपको सेलेक्ट नहीं करनी है क्योंकि आपको वैसे आपकी रिज्यूम आपके एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा। क्वालिफिकेशंस देखो, ITI एलिजिबल है, बी बीटेक आपने कर रखी है तो बी बीटेक माइनिंग अप्लाई कर सकता है, diploma mining, B BTech electrical, B BTech mechanical, diploma electrical, diploma mechanical.
ITI की ट्रेड आपने जो भी ट्रेड से कर रखी है डजेंट मैटर, आपको यहाँ पर ITI क्या कर देना है, सेलेक्ट कर लेना है। ओके गाइस, उसके बाद आपने देख सकते हैं do you have certificate of competency Coal India का, यानी कि डीजीएमएस जो धनबाद प्रोवाइड करती है उसका सर्टिफिकेट आपके पास है तो यस कर सकते हैं अथवा नो कर सकते हैं। तो अपने अपने प्रेफरेंस वाइज सेलेक्ट कर लें। देन आखिर do you have experience coal mines, आपके पास एक्सपीरियंस है तो येस करें अथवा नो करें। देखिए गाइस, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप बिल्कुल फिलअप भी कर सकते हैं, आपके पास एक्सपीरियंस जैसे नहीं है तो नो कर सके, अगर है तो आपको यहाँ पर देना होगा कि कितने साल का एक्सपीरियंस है। अगर आप फ्रेशर हैं तो ज़ीरो टू टू ईयर ये आपको सेलेक्ट करना, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है। अदरवाइज आपके पास एक्सपीरियंस है तो जैसे कि फाइव से सेवन ईयर, टू से फाइव ईयर, जो भी मोर देन है आप फिलअप करें, उसके अकॉर्डिंग आपकी जॉब्स मिलेगी। Summary about your job role, जहां पर भी आपने काम कर रखी हो, अपने एक्सपीरियंस ली हो, उसके बारे में आपको फुल्ली डिटेल्स फिलअप करना है। तो एक चीज़ का फोकस यहाँ पे ज़रूर करें, जितने भी स्टूडेंट अप्लाई कर रहे हैं आपके पास एक्सपीरियंस है तो उसकी पूरी जानकारी दें, आपको किस फील्ड में एक्सपीरियंस है, कहाँ पर आपने एक्सपीरियंस ली है, अथवा आपने जैसे बीसीसीएल धनबाद से, सीसीएल से कहीं से अप्रेंटिसशिप भी कर रखें तो वो भी चीज़ यहाँ पर मेंशन करें। ये बहुत ज़्यादा वेरी करता है। अगर आपने अप्रेंटिसशिप भी कर लिया है तो डायरेक्टली अप्रेंटिसशिप कोल इंडिया से करोगे गवर्नमेंट से और आप जाओगे जिंदल स्टील में तो आपकी बहुत बड़ी प्रायिकता इसमें मानी जाएगी। साथ में सबसे बड़ा इसमें इशू है आपका सीवी। आपको अपना सीवी यानी कि कवर लेटर या फिर रिज्यूम जो है ज़रूर अटैच करनी है, इसके अलावा आप फॉर्म अप्लाई ही नहीं कर सकते और ज़रूरी भी है, विदाउट सीवी आपके जो फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ अपना सीवी अपना रिज्यूम बहुत स्ट्रॉन्ग क्रिएट करो, देन यहाँ पे अटैच करके अपलोड कर लेना। अपलोड करने के बाद अदर देन कुछ भी नहीं मांगा जाएगा। नीचे आपको सबमिट का बटन आपको दिखाई देगा, डायरेक्टली आप क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे। ओके, तो मैंने फुल्ली डिटेल्स आपको बताई है किसके लिए वैकेंसी है, कौन-कौन से ट्रेड अप्लाई कर सकता है। ITI वाले जैसे आपको सब कुछ दिखाई देगी यहाँ पर, माइनिंग सर्वेयर के लिए वैकेंसीज है, ड्राफ्टमैन के लिए वैकेंसीज ITI वालों के लिए, इलेक्ट्रिशियन के लिए वैकेंसीज है, फिटर की वैकेंसीज है, तो ये सब एलिजिबल हैं भैया यहाँ पर। अगर आप चाहें तो जो इलेक्ट्रिकल फॉरमैन, इसमें भी ITI के स्टूडेंट जो इलेक्ट्रिशियन ट्रेड है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। तो सबके लिए रिक्रूटमेंट मैंने बता दी। देखिए इसमें सैलरी स्ट्रक्चर अलग-अलग होगी, जो भी कैंडिडेट का सिलेक्शन होगा, जैसे आपका एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस वालों की सैलरी तीस से पैंतीस हज़ार आराम से होगी। जो स्टूडेंट फ्रेशर है उनकी सैलरी बीस से पच्चीस हज़ार होने की पॉसिबिलिटी है। एंड आपके पास more than five year six year का एक्सपीरियंस है तो पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार तक सैलरी प्रोवाइड करती है जिंदल स्टील, एक बहुत बड़ा प्लांट है ये। ओके, तो चीज़ें समझ आ गई होगी आपकी कि अप्लाई वगैरह कैसे करनी है सब कुछ और कहाँ से वैकेंसीज निकाली गई है। फिर भी एक्स्ट्रा कुछ डाउट है आपके मन में तो बेझिझक आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो इस पर लगी है आपको तो यूट्यूब को, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, Success dilip को, वीडियोस को लाइक ज़रूर करें, साथ में अपना कमेंट करें एंड चैनल से जुड़े रहने के लिए ज़रूर बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।